उनके कोर्सेज भी बहुत नेक्स्ट लेवल होते हैं जो आपको बड़ा इजी कर देता है चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग लेने में।
हाँ, बहुत इजी हो गया। मतलब कुछ भी जैसे एक बार बिलीव करना रहता था कि हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। यही कि मतलब क्लास में टीचर पढ़ाता था तो मेरे को समझ नहीं आता था।
आप इस वीडियो पर क्लिक किए, इसका मतलब IIT jam, JEST, TIFR आपका सपना है। आप आईआईटी में जाना चाहते हो, I can assure you आप आईआईटी में जा पाओगे, because इस वीडियो में मैंने इंटरव्यू करा है रवि भाई का, जो IIT jam, JEST, TIFR सारा कुछ क्रैक किया है। पूरा पूरा आपको ब्लूप्रिंट मिलेगा इस 23 मिनट के वीडियो में, पूरी स्ट्रेटजी, पूरी टिप्स, सब कुछ इन्होंने शेयर करा है। जस्ट इस 23 मिनट के वीडियो में ना एटलीस्ट आपको एक ऐसी लाइन तो मिल जाएगी जो आपकी पूरी पूरी जर्नी को ट्रांसफॉर्म करके रख देगी। इमेजिन the life, आप आईआईटी में जा पाओगे, जो सपना देखे वो पूरा हो पाएगा। तो जस्ट आप इस वीडियो में टिल इन बने रहिएगा। एक चीज मैं आपसे बोलता हूं, यदि वीडियो आखिरी में आपको पसंद आ जाती है तो जरूर से लाइक करिएगा। यदि वो लाइन मिल जाती है जिस लाइन की आप खोज में इस वीडियो को देखोगे, एटलीस्ट एक सिंगल लाइन मिल जाए जो मेरी पूरी पूरी जर्नी ट्रांसफॉर्म कर दे। जैसे वो लाइन मिले लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए आए हुए ना तो सब्सक्राइब कीजिएगा। जैसे आप सब्सक्राइब करते हैं मुझे और भी टॉपर्स को ले आ पाने में ईजी होती है, सो that मैं आपको एक अच्छा वाला कंटेंट हमेशा देता रहूँ, मुझे भी मोटिवेशन मिलती है, टॉपर्स भी आ पाते हैं। सो that यार चैनल पे चलते हैं, लोगों की लाइफ को ट्रांसफॉर्म कर रहे हैं। मैं कमिटेड हूँ आपका IIT jam का रास्ता आसान करने में। Are you committed? Just stay till end, just for the 23 to 24 minutes. Let's begin. नमस्कार दोस्तों, आज एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube channel realistic gyan में। आज मेरे साथ जुड़ने जा रहे हैं रवि भाई, जो IIT jam crack किए ही किए, साथ में जेस्ट भी क्रैक किए और टाइफर में भी सेलेक्टेड है। तो रवि भाई बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel realistic gyan में।
हाँ अच्छा भाई, और आप कैसे हैं?
मैं बहुत अच्छा हूँ रवि भाई, I hope कि आप भी बहुत अच्छे होंगे और आईआईटी बॉम्बे वाली लाइफ बड़ी अच्छी होगी।
अभी तो गए नहीं वहाँ पे, अभी तो घर से ही चल रहा है।
अच्छा, फील आ रहा है रवि भाई थोड़ी बहुत भी आईआईटी वाली?
हाँ, थोड़ा थोड़ा आ रहा है, मतलब थोड़ा असाइनमेंट वगैरह देख के कि आईआईटी में पहुंच गए।
मतलब एक्चुअल में वहां पे नहीं है तो उतना फील नहीं आ रहा, लेकिन हाँ आईआईटी बॉम्बे एक एटमॉस्फेयर क्रिएट करा दे रहा है।
हाँ, थोड़ा मतलब प्रोफेशनल तरीके से कुछ करने लग गए हैं।
अच्छा, तो इस वजह से पहले फील आ रही है।
हाँ।
अच्छा रवि भाई, अपने बारे में कुछ आप इंट्रोडक्शन दीजिए, थोड़ी जैम के अपने रैंक वगैरह के बारे में, थोड़ी जेस्ट और टाइफर के बारे में, कैसा एक्सपीरियंस रहा उनका जैम, टाइफर और जेस्ट का?
जैम में मेरी रैंक 205 थी, जो कि मैंने मतलब ऐसे ही एग्ज़ाम देने चला गया था, मैं कुछ प्रिपेयर वगैरह किया नहीं था। और चेस्ट में 99 और TIFR में विद इन 57 थी, ऐसे ए रैंक थी।
हम्म। वाह यार, टाइफर में तो बड़ा अच्छा रैंक है।
हाँ, टाइफर में अच्छा है।
टाइफर और जेस्ट दोनों में बहुत अच्छा हुआ है।
हाँ, ये जैम में क्या हुआ कि पेपर ज़्यादा सिंपल था ना, तो मैंने ज़्यादा फास्ट एब्रप्टली सॉल्व कर दिया, तो मिस्टेक ज़्यादा हो गई।
हम्म।
तो मतलब थोड़ा सोच के करें <laughs> ऐसा।
अच्छा, यदि रवि भाई एक बात मैं पूछूं कि आपको कब लगा था कि अब हम जैम के लिए प्रिपेयर करते हैं बढ़िया से, तो कब से स्टार्ट करे थे जैम के लिए प्रिपेयर करना?
प्रिपेयर हम करते थे 2 दिन के लिए बस। जैसे आज सोचा ना कि आज से प्रिपरेशन शुरू, तो आज करेंगे, कल करेंगे, फिर बंद।
हाँ।
<laughs> ये होता था एक्चुअली। तो कोई मतलब लगातार ऐसे एक एक चीज़ लगातार रही कि मैं रोज़ 2 घंटे जाता था लाइब्रेरी पढ़ने बस। इसके अलावा मैंने कोई स्पेशल कुछ किया नहीं कि जैम के लिए प्रिपेयर करो, TIFR के लिए अलग से प्रिपेयर करो, है ना।
अच्छा,
बस यही था। बस।
मतलब कि डेली बेसिस पे जब कह ले अपने कॉलेज की चीजें कुछ और भी चीजें कंटिन्यू बेसिस पे पढ़ते रहे।
हाँ, मतलब ऑनलाइन कोर्सेज किए बहुत सारे, मतलब 30 30 के लगभग कोर्स कर रखे हैं ऑनलाइन, लेकिन सर्टिफिकेट नहीं है उनका।
ये यार बड़ा अच्छा चीज है कि मतलब 30 के आसपास में ऑनलाइन में कोर्सेज कर रखे हो, कोई बच्चा इतना करता नहीं है। 30 कोर्सेज करना छोटी बात नहीं है, बहुत बड़ी बात है।
हाँ, मेरा एक फ्रेंड था, वो बोला कि MIT का लेक्चर देखो फिजिक्स का, अगर इंटरेस्टेड हो। तो मैंने देखा तो मुझे लगा हाँ अच्छा है। तो फिर मैंने MIT वाले लेक्चर देख के कोर्स कर दिए उनके। उनके लगभग 20 कोर्स MIT के किए और 10 कोर्स प्रोग्रामिंग के थे। तो ऐसे मतलब लगभग 30 कोर्स किए मैंने।
उनके कोर्सेज भी बहुत नेक्स्ट लेवल होते हैं जो आपको बड़ा इजी कर देता है चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग लेने में।
हाँ, बहुत इजी हो गया। मतलब कुछ भी जैसे एक बार बिलीव करना रहता था कि हम इस क्वेश्चन को कर सकते हैं, so that question will be solve easily.
hmm.
I don't have to think again about that question. So if अगर हम कोर्स करेंगे तो उससे क्या होगा कि हमारा क्या है, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा क्वेश्चन सॉल्व करने का। हमको ऐसा नहीं कि अलग से प्रिपरेशन करनी पड़ेगी IIT jam की, फिर TIFR की अलग करनी पड़ेगी, ऐसा कुछ नहीं करना पड़ेगा। एक ही चीज़ से सारा हो जाएगा।
मतलब कह लें यही एक एक्स्ट्रा फैक्टर था जो कि मतलब क्योंकि जो टाइफर होता है या फिर जेस्ट होता है, इनकी एक थोड़ी कह लें मुझे लगता है क्रिटिकल थिंकिंग बहुत ज़्यादा होती है, ये लोग सोचवाते बहुत ज़्यादा हैं।
हाँ, मतलब सोच के आंसर ही देना रहता है।
हम्म।
अच्छा, कभी लगा था रवि भाई कि कोचिंग करना चाहिए हमें, स्पेशली जैम या फिर टाइफर के लिए, या आपको क्या लगता है कि कोचिंग का कितना इंपॉर्टेंस होगा जैम और टाइफर के लिए जो भी बच्चे प्रिपेयर करते हैं?
हाँ, तो अगर आप मतलब जैसा अपने आसपास का माहौल होता है ना तो उसका इफेक्ट पड़ता है अपने ऊपर। तो अगर आपके पास जैसे बीएचयू जैसा माहौल नहीं है कि लाइब्रेरी ना हो या कोई पढ़ने का ग्रुप ना हो या क्लासेस ना चलती हों, तो मैं सोचता हूँ कि कोचिंग करना अच्छी बात है, क्योंकि वहाँ पे आपको एक माहौल मिलेगा कि हाँ हम पढ़ रहे हैं। यहाँ पे अगर आपके पास पहले से बीएचयू जैसी अच्छी जगह है जहाँ पे आपकी क्लासेस चल रही हैं रेगुलरली और आपके पास लाइब्रेरी भी है पढ़ने के लिए, तो मुझे नहीं लगता कि कोचिंग की कोई स्पेशल ज़रूरत है एग्ज़ाम निकालने के लिए। और ऑनलाइन मटेरियल वैसे है ही, तो ऑनलाइन मटेरियल से हम पढ़ ही सकते हैं, जैसे कोर्सेज हो गए, यूट्यूब पे वीडियोस हो गई।
मतलब यदि रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, यदि एक एटमॉस्फेयर बहुत अच्छा है, तो बहुत ज़्यादा नीड नहीं है कि आपको ले लेना चाहिए कोई कोचिंग। यदि ऐसा माहौल नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है, तो आप ले सकते हैं कोचिंग।
हाँ, क्योंकि एक दो दिन तो चलता है कि हाँ आज पढ़ लिया कल पढ़ लिया, फिर उसके बाद डीके करने लगता है कि पढ़ना ही बंद हो जाता है धीरे धीरे। तो आपको वो माहौल क्रिएट करना पड़ता है पहले से ही। तो अगर आप माहौल क्रिएट कर सकते हैं तो अच्छी बात है, अगर नहीं कर सकते तो ऐसे ही जगह को ज्वाइन करें जहाँ पे आपको वो माहौल पहले से ही मिलता है।
अच्छा रवि भाई, जैसा कि आपने बताया कि मैं डेली बेसिस पे कह लें 2 घंटे के आसपास मैं लाइब्रेरी में जाके पढ़ता था, ये मेरी एक रूटीन बन गई थी। पता है, मतलब ये रूटीन बनाना ना बहुत टफ चीज़ है। इस चीज़ को कैसे मेंटेन किया और कैरी ऑन किया डेली बेसिस पे लेके, मतलब क्या था जो मोटिवेट करता रहा, जाना ही जाना है, पढ़ना ही पढ़ना है?
हम्म। यही कि मतलब क्लास में टीचर पढ़ाता था तो मेरे को समझ नहीं आता था, तो मैंने सोचा कि टीचर जो पढ़ा रहा है उसको समझने के लिए लाइब्रेरी जाओ पढ़ो थोड़ा बहुत। तो यही किया, इसीलिए लाइब्रेरी जाता था मैं, जो टीचर पढ़ाता था उसी को पढ़ता था वहाँ पे जाके 2 घंटे के लिए, सारे सब्जेक्ट जो भी पढ़ाते थे वो। तो मतलब एक नज़र सी डाल देता था मैं, और थोड़ा कंसेप्ट क्लियर हो जाता था बुक से। हाँ, बस यही था मोटिवेशन, और कुछ नहीं था ज़्यादा।
मतलब कि जो लग रहा था कि यार ये मिस हो जाएगी, थोड़ा अच्छे से नहीं समझ में आया, बस उसको उसी दिन क्लियर कर लो।
हाँ, बस इतने ही। इतने से ज़्यादा होता भी नहीं था। और कि जब तक टीचर नहीं पढ़ाता तब तक <laughs> वो अंदर से आता ही नहीं कि पढ़ो उसको पहले से जाके।
हाँ। अच्छा, अब जैसे लगता है किसी को, जैसे बीएचयू जैसे यूनिवर्सिटी में नहीं है, कल एक ठीक ठाक यूनिवर्सिटी में है, तो उसको IIT jam यदि क्रैक करना है तो डेली बेसिस पे कितनी घंटे अप्रॉक्सीमेटली पढ़ना चाहिए एक एवरेज स्टूडेंट है, या फिर आपको ये लगता है कि नहीं मैं ये सजेस्ट कर रहा हूँ, या फिर एक एवरेज स्टूडेंट है ये चीज़ें फॉलो करेगा 2 घंटे 3 घंटे या जो भी आप बोलना चाहे कितने आवर्स डेली बेसिस पे पढ़ता है एक सर्टेन टाइम पीरियड के लिए, तो IIT jam crack कर सकता है।
हम्म।
क्या लगता है आपको?
तो मुझे लगता है कि पहले तो ऐसा सब्जेक्ट उसको ढूंढना चाहिए, जैसे फिजिक्स है तो फिजिक्स में इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, ऑप्टिक्स हो गया, तो ऐसे करके उसको ऐसा सब्जेक्ट ढूंढना चाहिए जो कि उसको समझ में आते हैं पहले तो। नहीं तो बाकी सब जैसे क्वांटम वगैरह है, उसको अगर उसके पीछे पड़ेगा ज़्यादा तो इधर का तो जाएगा ही, उधर का भी चला जाएगा। तो ऐसे मेरे को लगता है। तो मैंने क्वांटम बहुत ही कम पढ़ा, इतना कि पेपर में पास हो जाए बस, उसके अलावा ज़्यादा नहीं। और ऑप्टिक्स इलेक्ट्रॉनिक्स बहुत अच्छे से पढ़ा था, तो उसमें एक दो भैया ने बुक बताई थी, तो ऐसे बुक को फॉलो कर लिया था। और इसके लिए आपको लगभग 2 घंटे पर डे अगर पढ़ना चाहें तो बहुत होता है उतने में। मतलब जब स्टार्ट करेंगे बीएससी से, या मतलब जो सिलेबस में पढ़ाया जा रहा है उसको ही पढ़ सकते हैं। और घर पे रह के पढ़ने की बात हुई तो जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स है, इलेक्ट्रॉनिक्स का हमको नहीं आ रहा समझ, तो सर्च करो एक उस पर ऑनलाइन कोर्सेज होते हैं बहुत से, उनका विदाउट सर्टिफिकेट आप कर सकते हैं उनको। तो आप उनके असाइनमेंट सॉल्व कीजिए, वो जो बुक बताते हैं उसको पढ़िए। आपको कोई ऐसा नहीं कि किसी बंदे ने बोल दिया कि वो बुक पढ़ना है तो उसी को पढ़ना है, ऐसा कुछ नहीं। आपको जो मतलब कोर्स में बताई जा रही है बुक उसको पढ़िए, फॉलो कीजिए और असाइनमेंट कीजिए उनके, और बस इतना बहुत होता है इतने। और अपने अंदर विश्वास रखिए कि आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। अगर आप वो विश्वास नहीं रखते ना तो आप कितना भी कोर्स कर लीजिए और कितनी भी कोचिंग कर लीजिए, आप नहीं निकाल पाएंगे एग्जाम।
बिलीव बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होता है, क्योंकि हमें डर लगता रहता है कि यार हो पाएगा, हो जाएगा।
हाँ, तो ये विश्वास रखिए और कोई नहीं।
अच्छा रवि भाई, जैसे आपने बोला कि यार कोई जैसे बुक सजेस्ट कर दे रहा है कि ये वाली बुक पढ़ लो, किसी भैया ने बोल दिया, किसी टॉपर ने बोल दिया, तो वाली बुक ना फॉलो करके अपने अकॉर्डिंग आप सेलेक्ट करके कुछ कोर्सेज लेके पढ़ते हैं। फिर भी मैं एक चीज़ पूछता हूँ कि आपके अकॉर्डिंग जो जैम के लिए स्टैंडर्ड बुक है, जिन बुक को पढ़ना चाहिए या फिर टाइफर के लिए भी हेल्प करती है, कुछ बुक्स या सजेस्ट कर सकते हैं तो सजेस्ट कर दीजिए कुछ बुक्स के नाम।
अच्छा, जैसे एक तो डेविड ग्रिफिथ वाली बुक हो गई इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म की, इलेक्ट्रोडायनेमिक्स की, वो बहुत अच्छी बुक है। और उसको उसको पढ़ने से पहले मैंने एमआईटी के दो कोर्स किए थे इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म पे। तो उससे क्या हुआ कि मेरा 12th का तक का बेसिस और 12th से थोड़ा सा ऊपर का बेसिस बहुत अच्छे से क्लियर हो गया। फिर उसको उस वो बुक मेरे को इंटरेस्टिंग लगने लगी, जो तो पहले उसको पढ़ते वक्त नींद आ जाती थी अच्छी खासी <laughs> तो वो नींद आना बंद हो गई, वो समझ में भी आने लगी। हाँ, तो एक तो ये थी, और दूसरी थी Robert L Boylestad, electronics के लिए बुक थी। तो इसमें इसका क्या था कि मतलब ये भी भैया ने सजेस्ट की थी, किसी भैया ने, ये मेरे को बहुत अच्छी लगी वो, क्योंकि इसमें क्या था कि शॉर्ट में था सब कुछ, तो शॉर्ट में मतलब उतना ही पढ़ना था जो कि सॉल्व हो जाए क्वेश्चन।
और तो मैंने कोई ज़्यादा बुक पढ़ी नहीं, एक दो बुक पढ़ी बस।
और आपने मतलब वेरियस कोर्सेज करी थी, बुक को बहुत ज़्यादा प्रीफर नहीं करे थे आप?
हाँ, क्योंकि बुक में क्या होता था कि कितना पढ़ें, कहाँ से पढ़ें, ये भी तो प्रॉब्लम रहती है ना। इतनी मोटी मोटी बुक होती है एक तो हज़ार हज़ार पेज की, कहाँ से कितना कहाँ से पढ़ें। तो इस प्रॉब्लम से बचने का सबसे अच्छा तरीका यही है, कोर्स करो, असाइनमेंट करो, बस हो गया।
अच्छा रवि भाई, कभी कभी ऐसा लगता था कि हम पढ़ रहे हैं तो कभी कभी तो दिक्कत आया होगा कि यार नहीं हो पा रहे, क्वेश्चन वगैरह नहीं बन पा रहे हमसे, लगता है कि जैम हमसे ना हो पाएगा, या फिर डिमोटिवेट होने लगे कि यार इतना पढ़ रहे हैं फिर भी अच्छा नहीं हो रहा है, कभी कभी ऐसा होता था?
एक्चुअल बात ये थी कि कभी जैम के लिए पढ़ना शुरू नहीं किया ना, तो ऐसा लगा ही नहीं मेरे को कि मैं कितना पढ़ रहा हूँ तब भी कुछ नहीं हो रहा है, ऐसा मेरे को कभी लगा नहीं। और जैसे भी क्वेश्चन आता था तो एक बार लगता था एक नज़र में कि नहीं हो पाएगा, फिर थोड़ा सोचते थे तो बन जाता था। तो मेरे को लगा कि हाँ हो जाएगा, सिंपल है, कोई नहीं, सिंपल ही रहता है वैसे भी, ज़्यादा है नहीं।
अच्छा, ये मुझे लग रहा है आपके वाले केस में एक तो प्लस पॉइंट ये था कि कभी सोचते नहीं थे कि यार जैम के लिए पढ़ना ही पढ़ना है, बस उसका क्वेश्चन करते थे, हो जाता था, नहीं होता था, थोड़ी सी ध्यान लगाते थे, बन जाता था, मतलब डिमोटिवेशनल फैक्टर गया नहीं कभी।
हाँ। हाँ, मतलब डिमोटिवेशन तो तब होगा <laughs> जब हम सोचेंगे कि हाँ हम पे नहीं बनेगा, या ऐसा कुछ, ऐसा कभी सोचा ही नहीं कि नहीं बनेगा।
अच्छा, कुछ जैसे चाहे आप एमआईटी के कोर्सेज ले रहे हों, चाहे ऑनलाइन कोई अदर कोर्स ले रहे हों, या फिर कुछ क्वेश्चन वगैरह सॉल्व कर रहे हो, तो फ्रेंड्स का कितना रोल था, बीएचयू के पूरे इन्वायरमेंट का कितना रोल था इस पूरी जर्नी के दौरान, टाइफर में सेलेक्ट होना या फिर जेस्ट में एक अच्छी रैंक लेके आना, या फिर क्या ले IIT jam में एक बढ़िया वाली रैंक लेके आईआईटी बॉम्बे में होना, कितना रोल रहा दोस्तों का?
दोस्तों का बहुत रोल रहता है वैसे कि मतलब दोस्तों के साथ पढ़ने जाओ लाइब्रेरी वगैरह में। लेकिन मेरे क्या था, दोस्त अगर होते थे तो क्या होता था कि वो एक दिन तो जाते थे, दो दिन जाते थे, तीसरे दिन बंद। <laughs> तो इसकी वजह से प्रॉब्लम रहती थी। तो मैं ज़्यादा किसी दोस्त को ले जाता नहीं था कि चलो लाइब्रेरी चलते हैं पढ़ने, है ना। तो ये प्रॉब्लम थी। दूसरी ये था कि दोस्तों से डिस्कशन करना बहुत अच्छा फ़ायदेमंद रहता है कि कंसेप्ट क्लियर होता है उससे। तो क्लास में अगर कभी मतलब जैसे कुछ समझ में नहीं आया तो उसको थोड़ा डिस्कस करके उसको सुलझा लिया जाता था। और बीएचयू का माहौल तो बहुत अच्छा था कि वहाँ पे लाइब्रेरी जाते थे तो चार बंदे पढ़ते दिखते थे तो लगता था हाँ, हम भी पढ़ना चाहिए। <laughs> हाँ, तो ये बीएचयू का माहौल तो बहुत अच्छा लगा और बहुत मतलब पीस रहती थी वहाँ पे।
ये बात तो है, बीएचयू में इन्वायरमेंट तो मिल जाता है, क्योंकि सही बात, हम दूसरे को देख रहे हैं कि यार ये बंदा पढ़ रहा है, हमें भी पढ़ना चाहिए। यदि हमको लगता है हम नहीं पढ़े तो पता लगता है हम कर क्या रहे हैं।
हम्म।
अच्छा, मैं आपसे एक चीज़ पूछता हूँ, अभी जो इस वीडियो को देख रहे हैं उनके लिए मैसेज, इससे पहले मैं एक चीज़ आपसे और पूछता हूँ, क्या प्लान है आगे का? क्योंकि ये आप तो कह रहे हैं कि मैं जैम के लिए जस्ट यार पढ़ा and selected, then after now IIT Bombay में मैं हूँ, तो क्या प्लान है अब आगे का कि मुझे ये चीज़ करना है, कुछ स्टेप्स या जो चीज़ें फ्यूचर में आप प्लान कर रखे हो वो बताइए आप।
हाँ, तो अभी प्लान तो यही है कि मतलब अप्लाइड जियोफिजिक्स लिया है मैंने यहाँ पे, तो जॉब का इंटरव्यू दो, नॉन कोर कोर, अगर जॉब मिलती है तो अच्छी बात है, और अगर नहीं मिलती तो पीएचडी करना है इसी में। हाँ, तो आगे का प्लान यही है कि जियो फिजिक्स लिया है तो अच्छे से पढ़ेंगे उसको, और जॉब मिलेगी तो ले लेंगे, एक ही नहीं लेंगे ही उसको। <laughs>
अच्छा रवि भाई, जैसे कि आपने बताया कि जॉब ले लेनी है, प्लेसमेंट ले लेनी यदि हो जाता है तो, नहीं तो कंटिन्यू करना है हमें पीएचडी। अब मैं ये क्वेश्चन पूछता हूँ कि वहाँ पे नॉन कोर्स से प्लेसमेंट लेना कितना इजी है एक एमएससी वाले पर्सन के लिए? बीटेक वालों के लिए कई बार को इजी होता है क्योंकि वो सेम ब्रांच को पढ़ रहे होते हैं, या नॉन कोर होते हुए भी उनको थोड़ा सा इजी हो जाता है। कितना डिफिकल्ट है, कितना इजी है प्लेसमेंट ले पाना? और आईआईटी बॉम्बे के थोड़ी प्लेसमेंट रिकॉर्ड के बारे में आप बात करो, चीज़ें बताओ कि कैसा है पूरा आईआईटी बॉम्बे का सिनेरियो प्लेसमेंट वाला।
प्लेसमेंट कोर का तो मुझे अच्छे से पता है, नॉन कोर का ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन नॉन कोर में ये है कि आपको एक्सपीरियंस अच्छे से मिल सकता है। और आप चाहें कि इंटरव्यू का एक्सपीरियंस मिले तो आप थोड़ा दो तीन कोर्स कीजिए नॉन कोर के और अप्लाई कीजिए इंटरव्यू के लिए, तो वो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएंगे, तो आपका थोड़ा आपका एक्सपीरियंस भी बढ़ेगा और मज़ा भी आता है। और ऐसा नहीं कि मज़ा ना आता हो, मज़ा बहुत आता है इंटरव्यू देने में। तो अभी तो ऑनलाइन चल रहे हैं ना इंटरव्यू, तो थोड़ा और अच्छे से मज़ा आता है कि जाना भी नहीं है कहीं, घर पे ही एक घंटा शुरू करो कैमरा और दे दो इंटरव्यू।
घर बैठो दे दो।
हाँ, तो ये भी अच्छी बात है। और कोर का ये है कि प्लेसमेंट दो या तीन, अब की बार दो हुए हैं ओएनजीसी में हमारे जियो फिजिक्स डिपार्टमेंट से। हाँ, तो
ये तो बड़ी अच्छी बात है।
अच्छी बात है।
और जो प्लेसमेंट हुआ है सीनियर भैया लोग का हुआ है,
और फिर भी तो लकी कौन होंगे, वो भी हो जाता है। हाँ, सीनियर्स का हुआ है।
तो उनसे बात बात की हो आपकी? हाँ, कैसा रहा एक्सपीरियंस भैया बताइए।
हाँ, बहुत बात की है। वही ऐसे कर लेते हैं बात कि थोड़ा उनसे एक्सपीरियंस मिलता है कि कैसा रहा। तो वो उनने बताया कि मतलब जैसे आपका अगर इंटरव्यू होता है तो आप मतलब किसी बेसिक टॉपिक जो कि कोर का है लेकिन उस पे जिस पे आपको वर्क करना है फ्यूचर में, उस पे आप इंटर्नशिप वगैरह करके रखिए। तो उससे क्या होगा कि जैसे कंपनी वाले पूछेंगे क्वेश्चन तो उनको इंटर्नशिप का दिखेगा उसमें रेज्यूमे में, तो वो आपसे पूछेंगे उसी के बारे में जो उनके काम का है। और वो बिना काम का कुछ भी नहीं पूछते। आपने अगर मशीन लर्निंग कर रखा है या कोई भी कोर्स कर रखा है कंप्यूटर साइंस का, तो मुझे नहीं लगता कि वो पूछते हैं ज़्यादा उसके बारे में। वो उसी के बारे में पूछेंगे जो कि उनको ज़रूरत है, और अगर आप उनके क्वेश्चंस का सही सही आंसर देते हैं तो आपको वो सिलेक्ट कर लेते हैं। और थोड़ा पर्सनालिटी।
मतलब एक्चुअली वो खोज रहे होते हैं कि क्या इस पर्सन से कंपनी को क्या बेनिफिट होने वाला है, क्या चीजें मुझे मिलने वाली, कंपनी को क्या मिलने वाला है।
हाँ, यही ढूंढ रहे हो तो वो तो हर किसी का वही है, जैसे कि कंपनी को क्या बेनिफिट होगा तभी तो लेंगे वो।
हम्म। अच्छा, पैकेज क्या है भैया लोग को, कोई डिस्क्लोज किया है आसपास कुछ राउंड फिगर में आप बताना चाहो कि ये पैकेज है भैया लोग का?
अराउंड 20 लैक्स होगा पर एनम।
फिर बढ़िया वाली पैकेज है यदि 20 लैक्स पर एनम में जा रही है तो,
हाँ।
क्योंकि आप मास्टर्स कर रहे हो then after उसके बाद 20 लाख का पैकेज ले रहे हो, कह लो 1.5 लाख के आसपास मंथली आपके अकाउंट में आ रहे हैं।
इट्स हाँ।
अब रवि भाई कुछ आप टिप्स देना चाहोगे जो लोग भी प्रिपेयर कर रहे हैं अभी IIT jam के लिए या फिर जेस्ट के लिए, टाइफर के लिए, कुछ चीज़ें या कह ले प्रिकॉशन के तौर पे कि आप ये चीज़ें फॉलो करो, एक अच्छी रहेगी आपकी जर्नी।
हाँ, तो अभी तो शायद 14th को है ना एग्जाम, तो अभी तो ज़्यादा टाइम है नहीं ना इनके पास।
हम्म।
तो मुझे लगता है कि अगर आपको कुछ आता है तो आप उसका रिवाइज कीजिए अच्छे से, उसका कंसेप्ट क्लियर रखिए कि आपको क्या करना है। मतलब जैसे क्वेश्चन अगर पूछेंगे तो कहाँ से शुरू करेंगे, ऐसा सब है ना। तो शुरू कर लिया ना तो एंड तक तो पहुंच ही जाते हैं, ये मेरे को लगता है। अगर आपको शुरू ही समझ में ना आ रहा हो कि स्टार्ट कहाँ से करना है और आपने भले ही सारा सिलेबस पढ़ लिया, तो मुझे नहीं लगता कि उससे कोई ज़्यादा फ़ायदा है।
हम्म।
आपको एक ही टॉपिक अगर अच्छे से आता है तो आप उस पर कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसको कर देंगे। तो उसका कंसेप्ट क्लियर रखिए और जो है उसको रिवाइज कीजिए जो आपके पास पहले से ही है। और तीसरी चीज़ है कि फ़ोन सबसे ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट करता है, तो फ़ोन में क्या करना है कि गूगल कैलेंडर वगैरह में डाल के रखो कि हाँ मुझे इस टाइम पे ये सब्जेक्ट पढ़ना है, और सब्जेक्ट बदल बदल के पढ़ो। जैसे ऐसे नहीं कि ऐसे थर्मोडायनेमिक्स हो गया तो एक दिन में थर्मोडायनेमिक्स पढ़ लिया सारा, फिर अगले दिन इलेक्ट्रो मैग्नेटिज्म पढ़ लिया, तो उससे क्या है कोई फ़ायदा मेरे को नहीं लगता ज़्यादा होता है। अगर हम ऐसा करें कि 2-2 घंटे दोनों को पढ़ें आज और 2-2 घंटे कल पढ़ें तो उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा।
हम्म।
हाँ, और बस यही है टिप्स। फ़ोन का यूज ऐसे अच्छे से करें और <laughs> सबसे बड़ी।
ये बात तो है, क्योंकि अब की बार क्या बहुत बार को हम YouTube भी स्क्रॉल कर रहे होते हैं ना, तो लगता है कि हम पढ़ने के लिए गए हैं, फिर पता नहीं क्या कर रहे होते हैं YouTube पर भी। बोलते हैं सोशल मीडिया में फेसबुक, इंस्टा ये सब वगैरह डिस्ट्रैक्शन है, आज YouTube भी कुछ उस तरीके का हम लोग बना लिए अपने लिए।
हाँ, वो वीडियो देखते हैं ना, वही दिखाता है वो रिकमेंडेशन में।
हाँ, पता लगा हम एक तो पढ़ने के चक्कर में गए, 10 वीडियो कॉमेडी के में दिखा रहा है।
तो अगर कॉमेडी वीडियो देख।
हाँ, तो कॉमेडी वीडियो देखेंगे तो कॉमेडी ही दिखाएगा वो, और उस पर अगर पढ़ने के लिए गए तो पढ़ना तो बाद में, लेकिन कॉमेडी पहले देखी जाएगी।
हाँ।
तो इसको अपना क्या है कि यूट्यूब को मतलब खोलो खोलो या मत खोलो, ये मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन यूट्यूब से पढ़ाना पढ़ना मत, मेरे को नहीं लगता कि यूट्यूब से पढ़ना अच्छा होता है। मैंने नहीं पढ़ा उससे कभी, मैं इससे ही पढ़ता था जो एमआईटी का कोर्सेज थे ना उसी से। मैंने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ने की कोशिश की, मेरा CGPA नीचे गिर गया उससे <laughs> बहुत ज़्यादा।
तो आपको यदि पढ़ना है तो मतलब किसी ऐसे प्लेटफॉर्म से कोर्सेज आप ले लीजिए, वहाँ के कोर्सेज आप कर रहे हैं कि सो that आपको डिस्ट्रैक्शन वाली चीज़ें रिकमेंडेशन में ही ना आए, तो बढ़िया कंसंट्रेट होकर पढ़ पाओगे।
सेकेंड सेमेस्टर में। हाँ, और आपको ये नहीं होगा कि जैसे बीच बीच में से पढ़ाया जा रहा है कुछ, आपको वो क्या होगा कि एक सिस्टमेटिक वे में पढ़ाते जाएंगे एक के बाद एक स्टेप पे, तो आपको उससे फ़ायदा होगा। नहीं तो ऐसे यूट्यूब पे आपने किसी एक टॉपिक पे वीडियो देखी, फिर अब आगे का क्या, उसके पीछे का क्या, कुछ पता ही नहीं। तो इसकी एक प्रॉब्लम से बचने का सबसे अच्छा तरीका है कि आप कोर्स ले लो, तो आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा उसी चीज़ में। तो ये अच्छी बात रहती है।
बिल्कुल बिल्कुल रवि भाई, बहुत सही चीज़ आपने गाइड करी है कि अभी जो भी आपका प्रिपेयर है उनको पढ़ते रहो। कुछ कभी थोड़ा सा ये वाला सब्जेक्ट पढ़ लिया, कभी इलेक्ट्रोडायनेमिक पढ़ लिया, दिन में 2 घंटे 3 घंटे करके ऐसे ऐसे मैनेज करके पढ़ते रहो। और भाई जितना डिस्ट्रैक्शन से अभी बच सकते हो बच के रहो, बढ़िया रैंक लेके आओगे। Thank you so much Ravi भाई ये बातें शेयर करने के लिए।
हाँ, ये तो अगर आपने पहले से ही प्रिपरेशन कर रखी है तो कोई प्रॉब्लम नहीं, चिल कीजिए और क्या है। ज़्यादा टेंशन ना नहीं लेना चाहिए। जो फर्स्ट रैंकर होता है या सेकंड रैंकर होता है या 10th ranker होता है, उनको ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत है। <laughs> नहीं तो हम तो ज़्यादा टेंशन लेंगे नहीं, आराम से रैंक आ जाती है जिसमें सिलेक्शन हो जाए आईआईटी में, बस बहुत है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलूंगा आपसे किसी और वीडियो में जिसमें मैं किसी और टॉपर के साथ में इंटरेक्ट कर रहा हूँ या फिर कोई स्ट्रेटजी मैं आपको बता रहा हूँ जिसको फॉलो करके आप IIT jam, TIFR, JEST या किसी अदर एग्जाम में बहुत अच्छा रैंक ला रहे होंगे, मतलब फोड़ रहे होंगे। तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिएगा। जय हिंद।